तो लीजिए आज हम फिर से आ गए हैं, लेकिन आज अकेले नहीं आए, अपने साथ कमेंट भी लाए हैं। जरा एक कमेंट देखिए। तो कमेंट में नरेंद्र जी ने हमें कहा है, देख रहे हैं नरेंद्र मोदी तक हमारा संपर्क चला गया है लगता है, वहाँ से कमेंट आया है। तो कमेंट में उन्होंने कहा है कि Biosynthesis Of Auxin टॉपिक चाहिए। समझ रहे हैं, देख रहे हैं वर्ड, देखिए ध्यान दीजिएगा, Biosynthesis Of Auxin टॉपिक चाहिए और उल्टा मुंडी। तो उल्टा मुंडी यानी कि इस तरह का कार्टून भेज के हमको डराया गया है, यानी कि सिंपल सिंपल से कहा गया है कि देखिए बना दीजिए, हमको चाहिए, वरना मुंडी पलट दिए जाएंगे।
अच्छा।
अब बताइए हम क्या कर सकते हैं। देखिए ई होती है ये फैमिली वाली बात, बाकी तो यूट्यूब पे झुट्टे ही फेंकते रहते रहते हैं कि फैमिली फैमिली, वहाँ पे तो रिक्वेस्ट करते हैं कि ये कर दीजिए वो कर दीजिए, रिक्वेस्ट होती है। ई होती है फैमिली, जहाँ पे सीधा सीधा लिखा है, ऐसे वैसे ना, बिल्कुल स्ट्रेट। सुनिए ये नहीं ये है, चाहिए मतलब चाहिए, ठीक है। और अगर नहीं बनाएंगे तो हम आपकी फैमिली छोड़ के किसी दूसरी फैमिली के साथ जुड़ जाएंगे, तो सोच लीजिए, ठीक है। मालिक ये थोड़ा ज़्यादा नहीं हो रहा है, इतना कुछ तो नहीं लिखा है कमेंट में, कितना पढ़ोगे, बस करो, हो गया। बेचारा का चाह रहे, आपकी इन्हीं सब हरकतों की वजह से लोग कमेंट नहीं करते, हमारा काम रह जाता है। तो भैया हम हूँ आपका टर्टर, हम भी आपसे कहता हूँ कि हमको भी इसके ऊपर आपका कमेंट चाहिए और शेयर भी चाहिए, और मन हो गया तो थोड़ा केयर भी चाहिए, समझ रहे हैं ना। अरे केयर के लिए हम हैं ना टर्टर, हम तुमको कम प्यार करते हैं क्या? आओ टॉपिक देखो तो। चलिए तो ये हो गई हमारी मस्ती। अब बात करते हैं आज की टॉपिक की। देखिए टॉपिक क्या कह रही है, टॉपिक आपसे सिंपल सा कह रही है Biosynthesis Of Auxin, यानी कि ऑक्सिन को बनाना है, ऑक्सिन का सिंथेसिस करना है। देखिए सिंपल सी बात हमें पता है ऑक्सिन क्या है, एक तरह का प्लांट हार्मोन है। कौन सा हार्मोन है, एक तरह का ग्रोथ हार्मोन है जो प्लांट की ग्रोथ और डेवलपमेंट का ख्याल रखता है, यानी कि यही करता है। इसके अलावा जो ये ऑक्सिन है वो प्लांट के अंदर नेचुरली पाया जाता है, ठीक है, ये आर्टिफिशियली भी पाया जाता है, लेकिन अभी हम यहाँ पे नेचुरल की बात कर रहे हैं। इसका नाम क्या होता है, आई ए ए, यानी कि इंडोल थ्री एसिटिक एसिड होता है। शॉर्ट फॉर्म क्या कहते हैं, आई ए ए, यानी कि ऑक्सिन को हम शॉर्ट में क्या कहते हैं, आई ए ए के नाम से जानते हैं। चलिए ये भी बात खत्म हो गई। इसकी बात बात ये आएगी कि ये प्लांट में कहाँ पर पाया जाता है, ठीक है, यानी कि साइट फॉर ऑक्सिन सिंथेसिस का है। साइट का वर्ड आप सुन के आप भटक भी सकते हैं, मतलब भड़क सकते हैं कि साइट क्या होता है, साइट का मतलब भी नहीं समझ में आता था। जब हम अपने टाइम में था तो हमको साइट का मतलब ही नहीं पता था कि साइट ऑफ ऑक्सिन सिंथेसिस का क्या मतलब है। अब हम था बैल भाई, हमको नहीं समझ में आता था तो बता देते तो क्या घट जाता, लेकिन नहीं बताते थे ये लोग। पूछो भी तो कहते थे साइट ऑफ ऑक्सिन सिंथेसिस। अरे क्या साइट, साइट क्या, अरे साइट मतलब ये, यानी कि ऑक्सिन सिंथेसिस की जगह, यानी कि वह जगह जहाँ पे ऑक्सिन का सिंथेसिस होता है। यानी कि आप साइट की जगह प्लेस फॉर ऑक्सिन सिंथेसिस भी कह सकते हैं कि यानी कि वह जगह जहाँ ऑक्सिन का सिंथेसिस होता है। तो प्लांट के अंदर वो कौन कौन सी जगह है जहाँ पे ऑक्सिन का सिंथेसिस होता है?
तो आपका सूट एपिकल मेरिस्टेम में, यंग लीव्स में, फ्रूट्स में, सीड में, इन सभी जगहों पर आपका ऑक्सीजन का सिंथेसिस होता है, ऑक्सीजन का फॉर्मेशन होता है। देखिए बात समझिए, ध्यान से समझिएगा, यानी कि जो प्लांट का ऊपरी पार्ट है, यानी कि जो सूट वाला पार्ट है, सूट पार्ट किसको कहते हैं? जो पार्ट जमीन के ऊपर होता है, मिट्टी के ऊपर वाले पार्ट को सूट पार्ट कहते हैं। तो जो सूट वाला पार्ट है वहीं पर आपका ऑक्सीजन का सिंथेसिस होता है, वहीं पर उसका फॉर्मेशन होता है। उम्मीद करता हूँ चीज़ें आप समझ गए होंगे। चलिए अच्छी बात है। अब आपके मन में आ गया कि भैया ये भी तो हमको वैसे ही भटका रहे हैं, ये तो बोल दिए सूट एपिकल मेरिस्टेम बोल के निकल लिए हैं, इसका मतलब कौन बताएगा। चलिए पत्ती समझ में आ रही है कि जो आपकी नौजवान पत्ती है, यंग लीव्स है, वहाँ पे बनता है, जो फ्रूट्स है वहाँ पे बनता है, जो सीड है वहाँ पे बनता है, बात समझ में भी आती है। लेकिन ये एपिकल मेरिस्टेम क्या है जो इन्होंने बताया भी नहीं और चोरी से बोल के भाग रहे हैं? नहीं नहीं बिल्कुल नहीं भाग रहे हैं, बता रहे हैं ना। अब हम भागने लगा तो हम कहाँ भागूंगा भैया, हमको जो नहीं आता हम साफ साफ कह दूंगा हमको नहीं आता है कि भागूंगा। देखिए जो आपका एपिकल मेरिस्टेम है इसको बोलने से बढ़िया एक्सप्लेन आपका फिगर करेगा, चित्र आपको ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएगा। ये रहा फिगर, इसका जो ऊपरी पार्ट दिख रहा है जो आपके उसको फॉलो करता है, ठीक है, जो उसका एकदम ऊपरी पार्ट है वही क्या है, वही उसका मेरिस्टेम है, एपिकल मेरिस्टेम है। तो बीच वाला पार्ट होता है वही आपका क्या है, एपिकल मेरिस्टेम है। चलिए यहाँ तक तो हमने ये थोड़ा लेक्चर सुना। अब जरा सा बात करते हैं कि ऑक्सीन कब आया, किसने खोजा, ये सब कैसे कैसे हुआ भाई साहब कुछ बताएंगे। तो देखिए जो ऑक्सीन है ना, इसको सबसे पहले खोजने वाले, डिस्कवर करने वाले आपके चार्ल्स डार्विन हैं और इनके साथ इनके बेटे भी थे जिनका नाम फ्रांसिस है, ठीक है। तो इनके बेटे और डार्विन ने मिलकर इसे देखा था, ठीक है। लेकिन उन्होंने इस टाइम पर इसे ऑक्सीन वर्ड नहीं दिया था। ये टर्म देने वाले कौन है, ऑक्सीन टर्म से देने वाले जो साइंटिस्ट हैं उनका नाम है फ्रिस्ट वॉलमार्ट वेंट, ठीक है। कब दिया था, 1928 में। किसने दिया था, फ्रिस्ट वॉलमार्ट वेंट ने दिया था। चलिए उम्मीद करता हूँ चीज़ें समझ में आएगा। लेकिन डिस्कवर किसने किया था, चार्ल्स डार्विन और उनके बेटे यानी कि फ्रांसिस ने। कब किया था, 1880 में। उनकी एक फेमस बुक थी जिसका नाम था power of movement in plant, इसमें उन्होंने अपनी चीज़ों को पब्लिश किया था, यहीं पे चीज़ों को बताया था। बाकी एटी एटीज़ के आसपास ही उन लोगों ने इस चीज़ को डिस्कवर किया था। तो उन लोगों ने ओट का जो पौधा नहीं होता है, ओट आपको पता है, ओट को क्या कहते हैं हिंदी में, अरे याद नहीं आ रहा, रुकिए। ऐसे समझिए एक तरीके का फल होता है, ठीक है। उसी के प्लांट को ये ऑब्जर्व कर रहे थे, तो उसी में देखा था कि जो प्लांट का सबसे ऊपरी वाला पार्ट है वो सनलाइट को फॉलो कर रहा है, सनलाइट इधर जाती है तो इधर जाता है। तो उन्होंने कहा देखिए कुछ तो है, कुछ तो इसमें प्रभावशाली कोई चीज़ है जो उसको फॉलो करे, जो सनलाइट को फॉलो कर रही है। बाद में पता चला कि वो चीज़ ही क्या थी, ऑक्सीजन थी। आप लोग भी मजाक करते हैं, बताइए पहले बता देते तो बेचारे डार्विन जी कितना परेशान हुए होंगे अपने टाइम में। तो समझ में आ गया कि वो ऑक्सीजन ही है जो सनलाइट को फॉलो कर रही है। तब से समझ में आ गया कि अच्छा सूरज भगवान इधर हो, आओ मैं इधर चलता हूँ, तो इस वजह से पेड़ उधर घूम जाते हैं, बस यही वजह है, उस साइड में झुक जाता था, यही चीज़ होती थी, आपको फिगर में दिख रहा होगा। चलिए इसके बारे में मैं आपको डिटेल में किसी शॉर्ट वीडियो में बताऊंगा ताकि आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। अभी हमारा मेन काम है Biosynthesis Of Auxin, यही मेन स्टेप है जो हमें बनाना है। तो अभी हमारे पास बहुत कुछ है बोलने के लिए, तो हम यहीं पे इस टॉपिक को ख़त्म करते हैं। अब बात आएगी कि ये जो आपका ऑक्सीन है वो कहाँ बनता है, ठीक है, तो वो ये आपका साइटोसोल में बनता है और में जाएंगे तो साइटोप्लाज्म के साइटोसोल में बनता है, ठीक है। सिंपल सी बात कह सकते हैं कि ये साइटोसोल में इसका फॉर्मेशन होता है। बात यहीं पे ख़त्म करते हैं। बाकी ये जो आपका ऑक्सीन है ये ग्रीक वर्ड है, जिसका वहाँ पे मतलब जो होता है वो होता है टू ग्रो करना होता है, टू राइज करना होता है, यानी कि बढ़ना होता है। और वैसे भी आपको पता है कि एक प्रकार का ग्रोथ हार्मोन है, तो चीज़ें सिंपल सी बात है। बाकी ये यूनिडायरेक्शनल होता है। यूनिडायरेक्शनल का मतलब होता है कि ये जहाँ पर बनता है वहाँ से एक ही दिशा में जाता है, यानी कि नीचे की तरफ डाउन यार्ड में जाता है, यानी कि ये बनता ऊपर पार्ट में है तो ऊपर पार्ट से ये नीचे की तरफ आता है। सिंपल सी बात है। छोटी मोटी बात आपको क्या ही एक्सप्लेन करना। यूनिडायरेक्शनल मतलब एक ही दिशा में चलने वाला होता है, ये जहां बनता है वहां से नीचे की तरफ चलता है, डाउन यार्ड में चलता है। ये बनता कहाँ है, प्लांट के ऊपर वाले पार्ट में बनता है, तो वहां से फिर वो नीचे की तरफ आता है। सिंपल सी बात है। उम्मीद करता हूँ समझ गए होंगे। मालिक इतनी भी उम्मीद मत किया करो, वरना किसी दिन ये लोग भी उम्मीद करके टाटा बाय बाय कर जाएंगे। नहीं नहीं, बात सही है तुम्हारी टटर, हम बार बार यही वर्ड बोलता हूँ, उम्मीद करता हूँ। अच्छी बात है, आशा लगी रखनी चाहिए। चलिए ठीक है, आगे देखिए। तो देखिए ये था आपका पूरा तामझाम। अब बात आएगी कि ऑक्सीन का बायोसिंथेसिस किस तरीके से होता है। तो दो पाथवे हैं ऑक्सीन के बायोसिंथेसिस की, दो पाथवे हैं, दो मार्ग हैं, दो तरीका है। कौन कौन सा? एक आपका टीआईपी और एक आपका टीडीपी। टीआईपी मतलब ट्रिप्टोफैन इंडिपेंडेंट पाथवे और टीडीपी मतलब ट्रिप्टोफैन डिपेंडेंट पाथवे। इन दो तरीके से ऑक्सीन का फॉर्मेशन होता है। अब चलिए उन दोनों तरीकों को देखते हैं। हमें नहीं देखना है, हमें सिर्फ एक ही तरीका देखना है। रीज़न ये है कि जो ट्रिप्टोफैन डिपेंडेंट जो पाथवे है इसके बारे में तो हमको पूरी जानकारी है, किस तरीके से क्या क्या इसके अंदर मैकेनिज्म होता है और किस तरीके से आपका ट्रिप्टोफैन आपके आईएए यानी कि ऑक्सीन में कन्वर्ट होता है। लेकिन ट्रिप्टोफैन इंडिपेंडेंट पाथवे के बारे में अभी हमको वेल नोन जानकारी नहीं है, इसके बारे में हमको उतनी जानकारी नहीं है। लेकिन हमें ये पता है कि ट्रिप्टोफैन इंडिपेंडेंट पाथवे में आपका ट्रिप्टोफैन इन्वॉल्व नहीं होता है। रीज़न क्या है, उसके नाम को पढ़िए, ट्रिप्टोफैन इंडिपेंडेंट है, यानी कि उसके ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, उसके ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, इसी वजह से। बाकी ये चीज़ें 20 साल पहले से ही खोजी जा चुकी है, उसके ऊपर बहुत सारी रिसर्च भी चली है, अभी लेटेस्ट में भी कुछ आया था, लेकिन इन सभी की वजह से लेकिन एक, अ, मतलब कह सकते हैं एक निश्चित तौर पे या किसी म-, किसी कंक्लूजन पे हम पहुंच नहीं पाए हैं आज भी, लेकिन इसके ऊपर रिसर्च चल रही है। आप कहेंगे तो इसके ऊपर भी एक वीडियो बना दी जाएगी कि अब तक इसमें क्या प्रोग्रेस हुई है, ठीक है। अभी हमारा मान क्या मतलब मेन काम क्या है, टीडीपी को देखना या ट्रिप्टोफैन डिपेंडेंट पाथवे को देखना, ठीक है। अब आपको पता चल चुका है कि आपका वेल नोन पाथवे है, यानी कि इसके पूरे मैकेनिज्म के बारे में हमको अच्छे से पता है, ठीक है। इसमें जो आपका ट्रिप्टोफैन होता है ये आपका प्रिकर्सर के रूप में वर्क करता है। आप कहेंगे प्रिकर्सर ई क्या होता है? प्रिकर्सर। देखिए प्रिकर्सर बोल के फिर भाग जाएंगे, बताएंगे नहीं क्या होता है। देखिए प्रिकर्सर मतलब ऐसा समझिए कि आपका बाप, ठीक है। प्रिकर्सर मतलब क्या हो गया, ये आपके डैडी हो गए और आप क्या हैं, आप अपने डैडी के बेटे हैं। तो यानी कि जो ये ट्रिप्टोफैन है ये बाप है और इसी ट्रिप्टोफैन से ही आपका क्या सिंथेसिस होता है, आई ए ए का, यानी कि ऑक्सीन का फॉर्मेशन होता है। तो ट्रिप्टोफैन नहीं होगा तो ऑक्सीन का फॉर्मेशन नहीं होगा, और जब ट्रिप्टोफैन होगा तो ही आपका ऑक्सीन का फॉर्मेशन होगा। तो इंसान के अंदर ट्रिप्टोफैन नहीं पाया जाता है, हम इसे बाहर से लेते हैं, यानी कि खाने के रूप में लेते हैं, यानी कि कह सकते हैं हम जो प्लांट वाली चीज़ें खाते हैं वहाँ से हमें ये मिल जाता है, तो ये हमारे अंदर चला जाता है। तो इंसानों के अंदर ये नहीं पाया जाता है। अब ये बात है कि ये जो ट्रिप्टोफैन है ये कैसे बनता है, ये आपकी सिकिमेट पाथवे से बनता है और इंसान के अंदर सिकिमेट पाथवे होता ही नहीं है, और जब होता ही नहीं है तो ट्रिप्टोफैन बनेगा कैसे? प्लांट के अंदर ये पाथवे पाया जाता है लेकिन इंसानों के अंदर नहीं पाया जाता है, इसी वजह से तो सारा गुड़ गोबर हुआ है। बाकी जो सिकिमेट पाथवे है ये फंगी के अंदर पाया जाता है, एल्गी के अंदर पाया जाता है, बताइए प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया, प्लांट, इन सभी के अंदर पाया जाता है, लेकिन इंसान के अंदर नहीं पाया जाता है। अब क्या ही कर सकते हैं, हमारे अंदर कमी तो है ही। जाने दे मालिक, चुप हो जाओ, चुप हो जाओ, भावुक मत हो। हम कोशिश करूंगा कि बड़ा होके साइंटिस्ट बन के आपके अंदर सिकिमेट पाथवे डाल दूं ताकि आप ट्रिप्टोफैन आप भी बना सको। अरे नहीं बनता है तो कौन सा ट्रिप्टोफैन का लेके आप अचार डालोगे मालिक? ये सब छोटी मोटी चीज़ के लिए रोते थोड़ी ना है। हम आपके लिए ना सिकिमेट पाथवे बनाऊँ ना, अभी आप पढ़ाओ, ठीक है ठीक है। तो देखिए प्लांट के अंदर सिकिमेट पाथवे पाया जाता है, इसी वजह से ट्रिप्टोफैन बनता है और यही ट्रिप्टोफैन से ही आपका आई ए ए यानी कि ऑक्सीन का फॉर्मेशन होता है। अब बात आएगी कि ऑक्सीन का फॉर्मेशन चार तरीकों से होता है, चार तरीकों से ऑक्सीन का फॉर्मेशन होता है। तो देखिए ट्रिप्टोफैन के थ्रू आई ए का फॉर्मेशन चार अलग अलग पाथवे के थ्रू होता है, या आप कह सकते हैं कि चार अलग अलग पॉसिबिलिटी है कि टीआरपी से किस तरीके से आई ए ए यानी कि इंडोल थ्री एसिटिक एसिड का फॉर्मेशन होता है या सिंथेसिस होता है। तो अब हम उन्हीं तरीकों को देखने वाले हैं। सबसे पहला होता है आपका टैम पाथवे यानी कि T A M TAM pathway. Second है आपका I P A pathway, third है आपका आई ए एन पाथवे और फोर्थ है आपका आई ए एम पाथवे। ये जो फोर्थ वाला पाथवे है ये बैक्टीरिया के अंदर भी पाया जाता है, इसी वजह से इसे बैक्टीरियल पाथवे के भी नाम से जाना जाता है। सोचिए बैक्टीरिया में भी पाया जा रहा है, मतलब कुछ कहना ही नहीं है, बस एक दिन कूदेंगे। कल को बैक्टीरिया आके हमारे कपारे पर चढ़ के चिल्लाएगा कि नहीं देखो हमरे में सिकमेट पाथवे पाया जाता है, तुम लोग में है ही नहीं, हम क्या जवाब देंगे, किधर कहीं मुंह दिखाने लायक रह गए हम, कहाँ बताएं। कोई नहीं, जितना है उतने से संतोष करिए मालिक।
अच्छा, हम आपको उन बैक्टीरिया का नाम बता दे रहे हैं ताकि आप उनसे बच के रहिएगा, ठीक है मालिक, वरना मिल जाएंगे तो आपसे मुंह पे पूछ ही लेंगे। तो उन बैक्टीरियाज के नाम है जैसे एग्रोबैक्टीरियम, ठीक है, इसके अलावा स्यूडोमोनास, इस तरीके के जो बैक्टीरिया होते हैं उनके अंदर ये पाथवे पाया जाता है, इसलिए इनसे सावधान रहिएगा मालिक। चलिए अब आगे बताइए। देखिए मेन बात यह है कि ये जो चार प्रकार के अलग अलग पाथवे आपने देखे हैं, इन सभी पाथवे का जो स्टार्टिंग प्रोडक्ट होता है वो ट्रिप्टोफैन ही होता है, और जो उसका लास्ट प्रोडक्ट होता है वो आई ए ए यानी कि ऑक्सीन ही होता है, जो प्लांट के अंदर नेचुरली पाया जाता है वही ऑक्सीन ही होता है। यानी कि आपने क्या समझा कि जो हमने अलग अलग पाथवे है उन सभी पाथवे के थ्रू जो बन रहा है वो अंतिम प्रोडक्ट तो ऑक्सीन ही है, चाहे हम टी ए एम को लेके चलें, I P A को लेके चलें या आई ए एन को लेके चलें, लेकिन हर पाथवे के थ्रू जो हमें लास्ट में प्राप्त होगा वो आपका ऑक्सीन ही है। तो बस आइए हम एक एक करके हर एक पाथवे को देख लेते हैं, बहुत ही आसानी से हम हर पाथवे को समझ लेंगे। लास्ट में इनका एक मिक्सचर फिगर बनाएंगे ताकि आपको समझ में आ जाए। पहले हम इन पाथवे को एक एक करके समझ लेते हैं ताकि आसानी से हमें समझ में आ जाएगा, फिर लास्ट में हम इन पाथवे को एक साथ मिक्स करके भी देख लेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखने वाले टाइम पाथवे। आपको भी पता है कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया है कि सारी चीज़ें स्टार्टिंग होंगी आपकी ट्रिप्टोफैन को लेकर और अंतिम में जो बनेगा वो आपका आई ए ए यानी कि इंडोल थ्री एसिटिक एसिड यानी कि ऑक्सीन का फॉर्मेशन होगा। तो स्टार्टिंग होगा ट्रिप्टोफैन से, ख़त्म होगा ऑक्सीन पे यानी कि आई ए ए पे। सभी पाथवे के अंदर हमें यही प्राप्त होना है, उसी से स्टार्ट होना है और इसी पे ख़त्म होना है। अब समझते हैं, बहुत आसानी से हम समझ भी जाएंगे। तो देखिए ये है आपका ट्रिप्टोफैन, ये आपका ट्रिप्टोफैन आपका इसमें डीएमिनेशन की प्रोसेस होती है। टीआरपी ट्रांसमिनेज नामक एंजाइम की प्रेजेंस में ये कन्वर्ट हो जाता है आईपीए में यानी कि इंडोल थ्री पायरुविक एसिड में, ठीक है। आपका जो ट्रिप्टोफैन है वो कन्वर्ट हो जाता है आईपीए में, किसकी प्रेजेंस में? टीआरपी ट्रांसमिनेज एंजाइम की प्रेजेंस में। अब आप कहेंगे टीआरपी क्या है? टीआरपी ट्रिप्टोफैन को ही शॉर्ट नेम टीआरपी से जाना जाता है। तो ट्रिप्टोफैन ट्रांसमिनेज नामक एंजाइम की प्रेजेंस में ट्रिप्टोफैन कन्वर्ट हो जाता है किसमें? आईपीए में यानी कि इंडोल थ्री पायरुविक एसिड में। इस प्रोसेस के दौरान यहाँ पे डीएमिनेशन होता है यानी कि ट्रिप्टोफैन के अंदर से एमीन जो ग्रुप है वो बाहर निकल जाता है, तो इसी को कहते हैं डीएमिनेशन, ठीक है। अगली वीडियो में हम इसके स्ट्रक्चर के साथ भी बताएंगे कि किस तरीके से एमीन बाहर निकल रहा है और फिर क्या बन रहा है, वो सारी चीज़ों को समझाएंगे। आज हम आपको लिखित रूप में रिटर्न में दे दे रहे हैं, अगली वीडियो में इसके स्ट्रक्चर के साथ आपको समझा देंगे, ठीक है। अब ये आपका आईपीए बन गया। अब ये आईपीए यानी कि indole three pyruvic acid convert होगा इंडोल थ्री एसिटल्डिहाइड में। कैसे कन्वर्ट होगा? यहाँ पे डीकार्बोक्सिलेशन होगा आईपीए का, किसकी प्रेजेंस में? आईपीए डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम की प्रेजेंस में। जब इसका होता है तब आईपीए कन्वर्ट हो जाता है आईएडी में, यानी कि इंडोल थ्री एसिटल्डिहाइड में। और फिर इसी तरीके से आईएडी कन्वर्ट हो जाता है आईएए में, यानी कि इंडोल थ्री एसिटिक एसिड में। किसकी प्रेजेंस में? तो आईएडी डीहाइड्रोजिनेज एंजाइम की प्रेजेंस में ये कन्वर्ट हो जाता है आईएए में, यानी कि यही आपका ऑक्सीन बन जाता है। तो इस तरीके से आपका आईपीए पाथवे कंप्लीट हो जाता है। अब बात आई कि जो आईपीए नाम है वो इनकी जो ये मिड वाला कंपाउंड है इसी के नाम पे इस ये जो ये पाथवे का नाम इसी के नाम पे पड़ा है। इसी तरीके से हम जब टैम पाथवे देखेंगे तो उसमें भी जो ये मिड वाला कंपाउंड है इसी के नाम पे इस पाथवे का नाम पड़ा है। इसी तरीके से जब हम आई ए एन पाथवे देखेंगे तो उसमें भी जो मिड वाला पॉइंट है उसी के नाम पे आपका इस पाथवे का नाम पड़ेगा। और जब हम फोर्थ वाला देखेंगे तो वहाँ पे भी जो मिड वैल्यू होगी या जो मिड कंपाउंड होगा उसी के नाम पे इस पाथवे का नाम पड़ा हुआ है। अब बहुत आसानी से आप सारा पाथवे समझ लेंगे, कोई कठिनाई नहीं है। हाँ, इस पाथवे में भी, इस पाथवे में भी कुछ कुछ ऐसी जगहें हैं जहाँ पे हमें ये नहीं पता है कि यह अभिक्रिया या यह रिएक्शन किस एंजाइम की प्रेजेंस में हो रहा है। अभी भी हमें ये पूरी तरीके से ज्ञात नहीं है, कुछ चीज़ें आज भी अननोन पड़ी हुई है। जैसे ट्रिप्टोफान से आपका ट्रिप्टामाइन बनता है, यानी कि टैम बन रहा है। यहाँ पे क्या होता है, ट्रिप्टोफान का डीकार्बोक्सिलेशन होता है, यानी कि कार्बोक्सिलिक ग्रुप बाहर निकलता है। फिर ये जो टैम है, इस टैम का डीएमिनेशन होता है, तो ये बन जाता है आईएडी। आईएडी का मतलब इंडोल थ्री एसिटल डिहाइड बन जाता है। और फिर ये आईएडी, आईएडी डीहाइड्रोजनेज यानी कि इंडोल थ्री एसिटल डिहाइड डीहाइड्रोजिनेज नामक एंजाइम की प्रेजेंस में कन्वर्ट हो जाता है आईएए में, यानी कि ऑक्सीन में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरीके से ये आपका टैम पाथवे था। अब हम थर्ड पाथवे देखते हैं जिसका नाम है आईएएन पाथवे। अब आपका I N pathway क्या है इसको भी देख लीजिए। आपको भी पता है कि सब कुछ बनना ट्रिप्टोफैन से ही है और जो अंतिम प्रोडक्ट है वो आपका आई ए ए यानी कि ऑक्सीन ही होना है, तो क्या ही सोचना है। तो देखिए यहाँ पे जो ट्रिप्टोफैन है इससे आपका बनता है इंडोल थ्री एसिटल डॉक्सीम, ठीक है। और फिर इस इंडोल थ्री एसिटल डॉक्सीम से बनता है आई ए एन यानी कि इंडोल थ्री एसिटो नाइट्राइल, और फिर एंडोल थ्री एसिटोनाइट्राइल यानी कि आई ए एन से बनता है आपका आई ए ए जिसका नाम है इंडोल थ्री एसिटिक एसिड, यानी कि सिंपल सी बात है ऑक्सीजन बन के तैयार हो जाता है। यहाँ पे मैंने एक स्टेप कम किया है क्योंकि कुछ कुछ जगहों पे आपका एक स्टेप लो भी मिलता है, और अगर आप चाहते हैं कि आप चारों स्टेप नोट करें तो आप यहाँ पे ट्रिप्टोफैन के बाद वो वाला पार्ट डाल सकते हैं जो इंडोल थ्री एसिटल डॉक्सीम वाला पार्ट है, उसको ऐड करने के बाद फिर उससे ये बनेगा आपका आई ए एन और फिर इस आई ए एन से बनेगा आपका आई ए ए। यहाँ पे एक एंजाइम के बारे में हमको जानकारी है, इस वजह से हम उसका नाम लिखते हैं। तो ये जो प्रोसेस है वो नाइट्रिलेज एंजाइम की प्रेजेंस में होती है, इस वजह से इसको हम ऐड कर सकते हैं। बाकी ऊपर वाली एक जो प्रोसेस है उसके बारे में हमें पता नहीं है कि ये कुछ कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में हो रहा है, ठीक है।
चौथा आपका है आई ए एम पाथवे। ये पाथवे आपका बैक्टीरिया के अंदर भी पाया जाता है, इसी वजह से इसे बैक्टीरियल पाथवे के भी नाम से जानते हैं। इसमें भी सेम चीज़ें हैं, आपका जो ट्रिप्टोफैन है वो कन्वर्ट हो जाता है आई ए एम में, और फिर यही आई ए एम का मतलब क्या है, इंडोल थ्री एसिटामाइड, और यही इंडोल थ्री एसिटामाइड आपका कन्वर्ट हो जाता है आई ए एम में, यानी कि इंडोल थ्री एसिटिक एसिड, यानी कि ऑक्सीन बन के तैयार हो जाता है। तो इस तरीके से इन चारों पाथवे के थ्रू हमें अंतिम जो प्रोडक्ट मिलता है वो ऑक्सीन ही मिलता है। इस तरीके से अलग अलग पॉसिबिलिटीज़ के थ्रू आपके ट्रिप्टोफैन से आपका ये चीज़ बन रहा है, ऑक्सीन का फॉर्मेशन हो रहा है। तो उम्मीद कर रहा हूँ यहाँ तक चीज़ें आपको बिल्कुल क्लियरली समझ में आई होगी। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। थोड़ा मोड़ा अगर आपको कोई डाउट वाउट हो जाए तो हमसे बताइएगा, हम इसके बाद भी कुछ अलग तरीके से ट्राई करेंगे कि आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आए। बाकी हम अगली वीडियो में इसको कोशिश करेंगे कि आपको थोड़ा डिटेल में स्ट्रक्चर के साथ समझाएं और इनको आपस में कंबाइन करके बताएं ताकि आप और अच्छे से समझ पाएँ। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Tata bye bye.